नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच को डिस्कस किया गया है बिहार दरोगा और 69th BPSC के लिए। इसके पहले चार प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। आप सभी सौ में से कितने प्रश्न सही करते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जब तक Telegram group join है कि Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। निम्न में से किसे विधि के समक्ष समानता से छूट प्रदान की गई है? तो किसे प्रदान किया गया है? आर्टिकल 361 के तहत राष्ट्रपति और राज्यपाल को, राष्ट्रपति और राज्यपाल को। तो ए और बी दोनों हो जाएगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल है? तो देख लीजिए, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत कौन आपके शामिल है? आर्टिकल उन्नीस, ठीक है। तो इसमें पहला है प्रेस की स्वतंत्रता, ये आपके शामिल है। प्रदर्शन एवं विरोध का अधिकार, ये भी शामिल है। चुप रहने की स्वतंत्रता, ये भी शामिल है। हड़ताल का अधिकार, ये हड़ताल का अधिकार नहीं है। तो एक दो तीन हो जाएगा, एक दो तीन, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि राज्य न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करेगा? सोच के बताइए कि संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि राज्य न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करेगा। तो आपको ध्यान रखना है अनुच्छेद 50 में वर्णित है। अनुच्छेद 50 क्या है? तो डीपीएसपी है। भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं तो कौन करते हैं? प्रधानमंत्री, ये आपके गलत है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग के बारे में बताया जा रहा है, ये भी आपके गलत है। आर्टिकल 148। राज्यपाल, ये आपके राज्यपाल जो है भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। भारत की संसद निम्न में से किससे मिलकर बनती है? भारत की संसद का निर्माण जो है किसके किसके मिलने से होता है? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति के मिलने से भारत के संसद का निर्माण होता है। कोई अगर बिल है लोकसभा राज्यसभा से पहले पास होता है, उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाता है, राष्ट्रपति उस पर साइन करते हैं, तभी आपके वो कानून बनता है, एक्ट बनता है, ठीक है। आपको याद रखना है जब तक राष्ट्रपति उस पर साइन नहीं कर, नहीं करते हैं उसे क्या बोला जाएगा? उसे बिल बोला जाएगा। जब राष्ट्रपति साइन कर देंगे तो उसे एक्ट बोला जाएगा, कानून बोला जाएगा। संविधान सभा के मूल अधिकारों, अल्पसंख्यकों एवं जनजातियों तथा बहिष्कृत प्रभावित क्षेत्रों के लिए परामर्शदाता समिति के अध्यक्ष थे, तो इसके अध्यक्ष कौन थे? तो आपको याद रखना है सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट पॉइंट है, संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? बहुत ही अच्छा सवाल है। संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो कुल आपके सात सदस्य थे, ठीक है, कुल सात सदस्य थे। तो ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि इसके अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे, बी आर अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, निम्न में से कौन सा कथन जो है प्रस्तावना के संदर्भ में सही है? प्रस्तावना, ठीक है, इसमें से कौन सा जो कथन है प्रस्तावना के संदर्भ में आपके सही है? तो देख लीजिए, प्रस्तावना संविधान का एक भाग है, तो बिल्कुल ठीक है, प्रस्तावना संविधान का एक भाग है। केशवानंद भारती केस उन्नीस सौ तिहत्तर में फैसला आया था। प्रस्तावना को संशोधित नहीं किया जा सकता है, तो प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है, तो दूसरा आपके गलत हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि प्रस्तावना में संशोधन करके जो है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा तीन शब्द जोड़ा गया था। वो तीन शब्द कौन-कौन था आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो इसमें सही कौन है? तो इसमें सही केवल आपका एक है, ठीक है, केवल एक आपका सही है। नेक्स्ट पॉइंट है, देश के शासन में मूलभूत है और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। यह निम्न में से किसके संबंध में कहा गया है? मूल अधिकार के बारे में, डीपीएसपी के बारे में, मौलिक कर्तव्य के बारे में। तो किसके बारे में बोला गया है? तो डीपी डीपीएसपी के बारे में बोला गया है, ठीक है, डीपीएसपी के बारे में बोला गया है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में बोला गया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्र राज्य संबंधों के अध्ययन के लिए सरकारिया आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? जो सरकारिया आयोग है इसका गठन किस वर्ष किया गया? तो 1983 में किया गया। और अपना रिपोर्ट कब देता है? तो 1987 में अपना रिपोर्ट सरकार को सौंपता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, क्षेत्रीय परिषदों के संबंध में, क्षेत्रीय परिषदों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके सही है। क्षेत्रीय परिषदें संवैधानिक निकाय हैं, तो ये आपके गलत है, संवैधानिक निकाय नहीं है। इसका गठन राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के द्वारा किया गया, तो बिल्कुल ठीक है। इसका गठन जो है राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के आधार पर किया गया, तो बिल्कुल ठीक है। तो पहला आपके गलत हो जाएगा, दूसरा आपके सही है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो इसके अध्यक्ष भारत के गृह मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा केवल मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश प्राप्त होने पर ही कर सकता है?
तो आपको याद रखना है चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा। इसका पीछे कारण था कि इंदिरा गांधी जी 1975 में देश में आपातकाल जो लागू की थी उसमें मंत्रिमंडल का सहमति नहीं था और उनके द्वारा बोल दिया गया था कि मंत्रिमंडल का सहमति है, तो इसीलिए चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा लिख दिया गया कि जब तक मंत्रिमंडल का लिखित आपके जो पेज है उस पर लिखित होना चाहिए कि हाँ मंत्रिमंडल ने सिफारिश कर दिया है कि देश में आपातकाल लागू होगा तभी लागू कर सकते हैं राष्ट्रपति। इस बात को ध्यान में रखिएगा ताकि भविष्य में आगे आने वाले समय में ऐसे कोई गलती ना हो जो इस प्रकार से इंदिरा गांधी जी ने की थी। भारतीय संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की संकल्पना किस देश के संविधान से ग्रहित की गई? बहुत ही अच्छा सवाल है। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की संकल्पना किस देश के संविधान से ग्रहित की गई है? तो आपको याद रखना है जापान के संविधान से ग्रहित किया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है? तो अनुच्छेद 148 के तहत, अनुच्छेद 148 के तहत। और आपको याद रखना है अटॉर्नी जनरल अनुच्छेद छिहत्तर में जिक्र है, ठीक है, भारत के महान्यायवादी का। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से कौन तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो देख लीजिए, बैंकिंग तो आता है, बीमा, शिक्षा, ये तीनों आपके आता है, तो इन, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये तीनों आपके तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं इसीलिए। निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया था? बहुत ही अच्छा सवाल है, ये बार बार एग्जाम में पूछा भी जाता है कि निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया था? तो आपको याद रखना है पांचवी पंचवर्षीय योजना में, जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है कब से कब तक चलता है? तो 1974 से 1979 तक। जो गरीबी उन्मूलन है ये किसके द्वारा दिया गया था? तो इंदिरा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। मुद्रास्फीति मतलब महंगाई तथा बेरोजगारी के मध्य के संबंधों को दर्शाता है, तो कौन दर्शाता है? तो फिलिप्स वक्र दर्शाता है। ध्यान रखिएगा, मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी के मध्य संबंधों को जो है फिलिप्स वक्र दर्शाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आपको याद रखना है कि अगर मुद्रास्फीति कम होने से बेरोजगारी बढ़ती है, अगर महंगाई कम रहेगा तो बेरोजगारी ज़्यादा होगा, अगर महंगाई अधिक होगा तो बेरोजगारी कम होगा। इस बात को नोट कर लीजिएगा।
घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसमें आपको याद रखना है कि मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होती है, ठीक है। मुद्रा आपूर्ति में क्या हो जाता है? वृद्धि हो जाता है, तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। भारत में मुद्रास्फीति महंगाई के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप क्या है? सबसे जो प्रचलित माप क्या है? थोक मूल्य सूचकांक, ये आपके गलत है। औद्योगिक उत्पादन का सूचकांक, ये भी गलत है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है, ठीक है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा निम्न में से किसके द्वारा दी गई है? तो किसके द्वारा दिया गया है? रेगनर नक्स के द्वारा दिया गया है। प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित था? प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन किस मॉडल पर आधारित था? तो हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित था। हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित था। निम्न में से कौन व्यापक मुद्रा कहलाती? इसमें से कौन जो है व्यापक मुद्रा कहलाती है? तो एम थ्री जो है व्यापक मुद्रा कहलाती है। निम्न में कौन मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपकरण नहीं है? इसमें से कौन जो है मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपकरण नहीं है? तो देख लीजिए, खुले बाजार की जो क्रिया है ये आपके मौद्रिक नीति का गुणात्मक उपकरण नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आरबीआई का लेखा वर्ष है कब से कब तक, आप लोग सोच के इसका आंसर बताइए। आरबीआई का लेखा वर्ष जो है कब शुरू होता है और कब समाप्त होता है, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट बताइए। तो इसमें आपको याद रखना है कि जो आरबीआई का लेखा वर्ष है एक जुलाई से तीस जून तक चलता है, एक जुलाई से तीस जून तक चलता है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि प्राथमिक घाटे में ब्याज भुगतान को सम्मिलित कर लिया जाए तो यह, यह जो है निम्न के बराबर होता है। तो किसके बराबर होता है? प्राथमिक घाटे में जो है ब्याज भुगतान को सम्मिलित कर, कर लिया जाए तो यह निम्न के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? तो आपको याद रखना है राजकोषीय घाटा के बराबर होगा, राजकोषीय घाटा के बराबर होगा। निम्न में से भारत में किस समूह के चट्टानें धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है कि भारत में किस समूह की चट्टानें धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है, तो कौन है? धारवाड़ समूह की, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस समूह के चट्टाने में सोना, लोहा, मैग्नीज, अभ्रक, कोबाल्ट, तांबा, सीसा इत्यादि पाए जाते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें से कौन सुमेलित नहीं है? कुद्रेमुख से लोहा अयस्क निकलता है, बिल्कुल ठीक है। कोलार से सोना, कोडरमा से चांदी, कोडरमा से चांदी नहीं निकलता है तो क्या निकलता है? अबरख, ठीक है, अबरख। उसके बाद है जावर, जावर से सीसा जस्ता, ये जावर राजस्थान में है, ठीक है। तो इसमें गलत कौन है? तो सी आपके गलत हो जाएगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? बहुत ही अच्छा सवाल है। इसमें पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो राजस्थान जो है पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। असम राज्य की राजधानी कहाँ पर है? तो असम राज्य की राजधानी दिसपुर है, ना कि गुवाहाटी, ठीक है। क्या है? उपरोक्त में से कोई नहीं। असम राज्य की राजधानी कहाँ पर है? तो दिसपुर है। शिलोंग मेघालय की राजधानी है। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हम्बोल्ट, वेंगुला, फॉकलैंड, लेब्राडोर, ये सारे जो जलधारा हैं ये ठंडी जलधारा है, ये बात तो आप मानते ही हैं ना। लेकिन आपसे पूछ रहा है कि ये प्रशांत महासागर की जलधारा कौन है? तो फॉकलैंड, वेगुला, लेब्राडोर, ये जो तीनों जलधारा है आपको याद रखना है, अटलांटिक महासागर के जलधारा है। जबकि हम्बोल्ट जो है ये आपके प्रशांत महासागर का जलधारा है, ठीक है। हम्बोल्ट जो है जिसे पेरू की जलधारा भी बोला जाता है, ये आपके प्रशांत महासागर का जलधारा है जो साउथ अमेरिका के पश्चिम में बहता है। निम्न में से कौन सा देश लैंडलॉक है? इसमें से कौन सा देश आपके जो है लैंडलॉक है जिसकी सीमा समुद्र से नहीं लगती है? तो देख लीजिए, जर्मनी की सीमा लगती है, फ्रांस इसकी भी सीमा लगती है, इटली की भी सीमा लगती है, जबकि स्विट्जरलैंड की सीमा जो है समुद्र से नहीं लगती है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी नदी हिमालय की पूर्ववर्ती नदी नहीं है? क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है कि इसमें से जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सी नदी है जिसका उत्थान, जिसका निर्माण जो है हिमालय से पहले हुआ है? तो इसमें आपको याद रखना है कि जो भी नदी हिमालय को काट करके सीधे आपकी मान लीजिए हिमालय है और हिमालय काटते हुए आपके भारत में प्रवेश करती है तो उस नदी को हिमालय के पूर्ववर्ती नदी बोला जाता है। तो कौन कौन नदी है? सिंधु है, सतलज है और ब्रह्मपुत्र है, तीनों नदियां हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस महासागर से होकर गुजरती है? जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है आपको याद रखना है प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है 180 डिग्री। जबकि समय रेखा किस महासागर से होकर गुजरती है? तो अटलांटिक महासागर से होकर गुजरती है, ठीक है।
कर्क रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो आप लोग क्या कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा, ठीक है, कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा, ये तीनों रेखा किन किन देशों से होकर गुजरती है, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। कर्क रेखा निम्न में से किस देश से होकर गुजरती है? तो देख लीजिए, बहामासा से होकर गुजरती है, लीबिया से गुजरती है, यूएई यहाँ से भी गुजरती है, जबकि ब्राज़ील से होकर नहीं गुजरती है। ध्यान रखिएगा, ब्राज़ील से होकर नहीं गुजरती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि कर्क रेखा आपके भारत को दो बराबर भागों में बांटती है और भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इनमें से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि इसमें से कौन सी जो नदी आपके अरब सागर में नहीं गिरती है, तो देख लीजिए, पेरियार, साबरमती, गोदावरी, गंगा वैली। तो कौन सी नदी आपके अरब सागर में नहीं गिरती है? तो आपको याद रखना है जो गोदावरी है ये आपके बंगाल की खाड़ी में गिरती है, जबकि साबरमती, पेरियार और गंगा वैली ये तीनों नदियां आपके अरब सागर में गिरती हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो माही है, माही है, ठीक है। और माही जो है, माही आपको याद रखना है एक यूटी का पार्ट है। किसका पार्ट है? तो पुडुचेरी का पार्ट है, पुडुचेरी का पार्ट है। और आपको याद रखना है, यहाँ पर बना देते हैं मैप में कि जो, एक सेकंड रुकिए, आपके जो पुडुचेरी है आपको याद रखना है जो पुडुचेरी लोकेशन है ये आपके तमिलनाडु में है। उसके बाद कराईकल, ये चार लोकेशन, चार डिस्ट्रिक्ट, चार डिस्ट्रिक्ट से मिलने से जो है पुडुचेरी का निर्माण होता है। तो पहला आपके पुडुचेरी तमिलनाडु में, कराईकल ये भी आपके तमिलनाडु में, ऊपर में आपके यनम है, ये आंध्र प्रदेश में जो है यनम, य न और म, यनम है। और जो ये माहे है ये कहाँ पर है? तो ये आपके केरल में है, ठीक है। माहे जो है ये केरल में है, इसे नोट कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पुडुचेरी का निर्माण चार डिस्ट्रिक्ट से मिलने से होता है, तो यहाँ पर नाम भी लिख दिया गया है। निम्न में से कौन सा राज्य तीन देशों के साथ सीमा रेखा नहीं बनाता है? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो देखिए यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, ये आपके जो भूटान, ऊपर में आपके चाइना और इधर आपके म्यांमार, ठीक है, भूटान, चाइना और म्यांमार, तो आपको तीन देशों से लगता है। उसके बाद है सिक्किम, सिक्किम के बारे में देखिए, ये आपके सिक्किम है, ऊपर में आपके चाइना है और पूरब में भूटान है, पश्चिम में नेपाल है, यहाँ से भी लगता है। उसके बाद है पश्चिम बंगाल के बारे में देखिए, पश्चिम बंगाल, नेपाल, इधर आपके भूटान है, ठीक है। उसके बाद जब नीचे आइएगा यहाँ पर नीचे इस साइड में तो बांग्लादेश से लगता है। तो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, इन तीनों राज्यों की सीमा जो है तीन तीन देशों से लगता है। जबकि मिजोरम, मिजोरम कहाँ पर है, यहाँ पर देखिए इस प्रकार से, ठीक है, नीचे तो आपके त्रिपुरा है, ये मिजोरम है। तो मिजोरम की जो सीमा है दो देश से लगता है, म्यांमार और बांग्लादेश से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अपने चैनल पर एक मैपिंग का वीडियो अपलोड है, दो वीडियो है, उसे आप लोग अगर देख लीजिएगा तो आपका बेसिक मैप पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। कुछ दिन पहले वीडियो लोड किया गया है, करीब आठ से दस दिन पहले, उसे देख लीजिएगा। प्रति चक्रवात की विशेषता होती है। चक्रवात तो आप समझते हैं कि उसमें आंधी, बारिश, टेम्परेचर तेज होगा, ये सारा कुछ होगा। लेकिन प्रति चक्रवात में क्या होता है, तापमान, तापमान में वृद्धि गलत बात है, तेज हवा ये भी गलत है, तेज बारिश ये भी गलत है, स्वच्छ आसमान होगा बिल्कुल ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और चक्रवात में इसका उल्टा कर दीजिएगा तो चक्रवात में क्या होगा, तापमान में वृद्धि होगा, तेज हवा चलेगा और तेज बारिश होगा, ठीक है। उसके बाद है कि लाइकन सबसे अच्छा सूचक है, तो जो लाइकन है सबसे अच्छा सूचक किसका है, तो वायु प्रदूषण का है। किसका है, वायु प्रदूषण का है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्लासी का युद्ध कब हुआ था, आपसे डेट पूछा गया है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। जबकि बक्सर का युद्ध कब हुआ था, तो सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था, ठीक है, सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। सहायक संधि करने वाला प्रथम भारतीय राज्य कौन था? ये जो सहायक संधि किसके साथ करता है, अंग्रेजों के साथ में, तो हैदराबाद का नवाब था। और हैदराबाद के बारे में याद रखिएगा कि हैदराबाद कभी भी अंग्रेजों के खिलाफ नहीं गया, बाद में इसे जो है ऑपरेशन पोलो के माध्यम से भारत में मिलाया जाता है। भारत में नागरिक सेवा का जनक किसे माना जाता है, तो भारत में नागरिक सेवा का जनक जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। महालवाड़ी भूराजस्व व्यवस्था किसके द्वारा लागू किया गया था, किसके द्वारा लागू किया गया था या किए गई थी, तो इसमें आपको याद रखना है हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा लागू किया गया था महालवाड़ी व्यवस्था, ठीक है। यहाँ पर समझिएगा कि तीन व्यवस्था था, इसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक आपका है जमींदारी व्यवस्था, ठीक है, और एक है रैयतबाड़ी, और एक आपके है महालवाड़ी। तो इन तीनों के बारे में आप जो कुछ भी जानते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिखिएगा।
किताब उल हिंद की रचना किसने की? किताब उल हिंद की रचना किसके द्वारा किया गया है? तो अलबर्नी के द्वारा किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर का समकालीन था? तो इसमें सिकंदर का समकालीन कौन था? घनानंद था। ठीक है, घनानंद जो है सिकंदर का समकालीन था और चाणक्य का अपमान जो है घनानंद ही करता है। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? आप सभी लोग सोच के बताइएगा इसका आंसर, गलत मत बताइएगा, सोच के बताइए। अष्ट दिग्गज जो है किसके दरबार में रहते थे? शिवाजी मत मारिएगा, शिवाजी अष्ट प्रधान, शिवाजी के दरबार में जो है अष्ट प्रधान लोग रहते थे, जबकि अष्ट दिग्गज जो है कृष्ण देव राय के दरबार में रहते थे। तो भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपके BPSC का पूछा हुआ सवाल है। पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण कहाँ से प्राप्त होता है? पहली बार जो है किसी के सती होने का प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो भानुगुप्त के एरन अभिलेख से मिलता है, भानुगुप्त के एरन अभिलेख से मिलता है। किस युद्ध के पश्चात बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? बहुत ही अच्छा सवाल है कि किस युद्ध के पश्चात जो है बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की, तो आपको याद रखना है खानवा के युद्ध के बाद। खानवा का युद्ध कब होता है? 1527 में होता है। इसमें आपको याद रखना है सबसे पहले क्या करना है, पानी पीना है, तो पानीपत का युद्ध। उसके बाद खाना खाना है 1526, 1527। उसके बाद चांद देखना है 1528 में। उसके बाद घर चला जाना है, ठीक है, उसके बाद आपको घर चला जाना है। पानी पीना है, खाना खाना है, चांद देखना है, उसके बाद घर चला जाना है, ठीक है। ये आपके सीक्वेंस है युद्ध का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, खानवा का युद्ध। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किस गवर्नर जनरल के काल में पारित हुआ? बहुत ही अच्छा सवाल है। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किस गवर्नर जनरल के काल में पारित हुआ? तो आपको याद रखना यह पारित हुआ था लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में, लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में। और कब पारित हुआ था? तो 1904 में पारित हुआ था। और जो लॉर्ड कर्जन है इसका शासनकाल कब से कब तक रहता है? तो 1899 से 1905 तक रहता है। आपको याद रखना है कि जो बंगाल का विभाजन है इसी के शासनकाल में होता है। किस बौद्ध संगति के दौरान अभिधम्म पिटक की रचना की गई? किस बौद्ध संगति के दौरान जो है अभिधम्म पिटक की रचना की गई है? तो तृतीय बौद्ध संगति के दौरान। ये कहाँ पर होता है? तो पाटलिपुत्र में होता है, आपको याद रखना है। और इस समय शासक अशोक थे, इस समय शासक आपके अशोक थे, ठीक है। उसके बाद है प्रथम बौद्ध संगति राजगीर में होता है, दूसरा वैशाली में, तीसरा पाटलिपुत्र में, चौथा जम्मू कश्मीर के कुंडल वन में होता है और इस समय शासक कौन थे? तो कनिष्क थे। पहला में शासक अजातशत्रु थे, दूसरा में कालाशोक थे, ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा। निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम बताना है। आप सभी लोग कमेंट वीडियो को रोकिए और इसे कमेंट करके बताइए कि निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम क्या है। सबसे पहले कौन इसमें आपके आता है? क्रिप्स मिशन, अगस्त प्रस्ताव, भारत छोड़ो आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह। तो इसमें आपको हम समझिएगा ध्यान से, जिनको अगर थोड़ा सा भी दिक्कत होता है। तो सबसे पहले क्या आया था? अगस्त प्रस्ताव आया था। अगस्त प्रस्ताव कब आया था? अगस्त महीने में आया था, लेकिन डेट क्या है? 1940। जब अगस्त प्रस्ताव आया, इसी के तरीके से विरोध में ही जो है व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया गया, ठीक है, महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में शुरू किया गया था। विनोबा भावे इसके प्रथम सत्याग्रही थे, आपको याद भी होगा। तो ये कब शुरू किया गया? अक्टूबर 1940 में शुरू किया गया। उसके बाद क्रिप्स आता है, ठीक है, क्रिप्स आता है। क्रिप्स कब आता है? तो मार्च 1942 में आता है। और क्रिप्स के ही विरोध में जो है भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होता है। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू होता है? ये आपके शुरू होता है अगस्त 1942 को, अगस्त 1942 को शुरू होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहला कौन है? 2 4 1 3, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने इक्ता प्रणाली की शुरुआत की? बहुत ही अच्छा सवाल है कि इक्ता प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा किया गया था? तो इल्तुतमिश के द्वारा इक्ता प्रणाली का शुरुआत किया गया था। निम्नलिखित में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है? तो कौन जुड़ा हुआ है? जॉन लॉरेंस जुड़ा हुआ है, ठीक है, जॉन लॉरेंस जुड़ा हुआ है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, जब आप लोग सेट देखते हैं तो जो क्वेश्चन आपको जानकारी नहीं होता ना, साइड में कॉपी रखिएगा, उसमें उसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि जो क्वेश्चन जानते हैं उसे आपको नोट नहीं करना, जो नहीं जानते हैं सिर्फ उसे नोट करना है एक कॉपी पर, ताकि आपको बाद में रिवीजन करने में आसानी हो। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अकाल तख्त की स्थापना की थी? बहुत ही अच्छा सवाल है। जो अकाल तख्त आप देख रहे हैं, इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो इसकी स्थापना गुरु हरगोविंद के द्वारा किया गया था, गुरु हरगोविंद के द्वारा किया गया था। अकाल तख्त, जो अकाल तख्त है इसका मतलब क्या होता है? ईश्वर का सिंहासन, ठीक है, ईश्वर के सिंहासन की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था। और आपको याद रखना है, ये सिखों के छठे गुरु थे, सिखों के जो है छठे गुरु थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दिया था? तो किसके द्वारा इस्तीफा दिया गया था?
शंकर, शंकरन नायर के द्वारा दिया गया था, शंकरन नायर के द्वारा दिया गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा जो है नाइटहुड की उपाधि वापस किया गया था, तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रथम दिल्ली दरबार का आयोजन किस गवर्नर जनरल के काल में किया गया था? अच्छा सवाल है। प्रथम जो दिल्ली दरबार हुआ था किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो आपको याद रखना है लॉर्ड लिटन के समय में हुआ था। कब हुआ था? 1877 में। दूसरा कब होता है? 1903 में, कर्जन के समय। और तीसरा कब होता है? 1911 में, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि शक्ति का विमीय सूत्र क्या है? शक्ति का विमीय सूत्र क्या है? तो सी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस रंग के प्रकाश का पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो आपको याद रखना है नीला एवं लाल रंग के प्रकाश का जो है पौधे द्वारा तीव्र अवशोषण किया जाता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गन मेटल किसका मिश्र धातु है? तो जो गन मेटल है आपको याद रखना है तांबा, जस्ता और टीन का मिश्र धातु है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि चश्मे के लेंस किस कांच से बनाए जाते हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है। चश्मे के लेंस किस कांच से बनाए जाते हैं? तो आपको याद रखना है क्रुक्स कांच के बनाए जाते हैं, क्रुक्स कांच के बनाए जाते हैं। नेत्रदान में कौन सा भाग दान दिया जाता है? तो आप सभी को पता है कि कॉर्निया दान में दिया जाता है। निम्न में से कौन आपके सही नहीं है? इसमें से कौन आपके सही नहीं है? तो सारे ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लीजिए। तापमान के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग बढ़ता है, तो बिल्कुल ठीक है। वायु में ध्वनि का वेग दाब पर निर्भर नहीं करता है, तो सही बात है, दाब पर निर्भर नहीं करता है। आर्द्रता बढ़ने के, आर्द्रता बढ़ने से वायु में ध्वनि का वेग कम हो जाता है, तो ये आपके गलत है। आयाम तथा आवृत्ति के परिवर्तन से वायु में ध्वनि, वायु में ध्वनि का वेग प्रभावित नहीं होता है, तो ये आपके ठीक है। तो सी आपके इसमें गलत है। ठीक है। आर्द्र वायु का घनत्व शुष्क वायु से कम होता है, इसलिए ध्वनि की चाल आर्द्र वायु में अधिक होती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तन करने की युक्ति को कहते हैं तो क्या बोला जाता है? जो एसी से डीसी बदलता है उसे क्या बोला जाता है? तो उसे रेक्टिफायर बोला जाता है। ये आपको याद रखना है, ये डीसी से एसी बदल सकता है और एसी से डीसी में भी बदल सकता है। जब बर्फ़ पिघलती है तब क्या होता है? जब बर्फ़ पिघलता है, जैसे कि ये आपके बर्फ़ है, ये जब पिघलेगा तो क्या होगा? इसका आयतन बढ़ता है तो आयतन तो घट ही जाएगा। आयतन घटता है तो ठीक बात है, इसका आयतन जो है पहले जब अगर पिघलेगा तो ये छोटा हो जाएगा, ठीक है। द्रव्यमान बढ़ता है तो द्रव्यमान नहीं बढ़ता है, द्रव्यमान घटता है तो ये भी आपके गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जब बर्फ़ पिघलती है तब आयतन घटता है, ठीक है। जब आयतन घटता है तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिल्वेनाइट निम्न में से किसका अयस्क है? सिल्वेनाइट किसका अयस्क है? तो आपको याद रखना है ये सोना का अयस्क है। सिल्वेनाइट जो है सोना का अयस्क है, आपको यहाँ पर याद रखना है। सिल्वेनाइट या केल्वेनाइट ये दोनों आपके सोना के अयस्क हैं, इसे ध्यान से याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि सम्मिलित करना है तो सम्मिलित कर लीजिए। सूची एक और सूची दो आपके दिया गया है, आप सभी लोग ध्यान से सम्मिलित कीजिएगा। लाइपेज, लाइपेज जो है आपको याद रखना है कि वसा विघटन एंजाइम है लाइपेज। ट्रिप्सिन क्या है? तो प्रोटीन का पाचन करता है ट्रिप्सिन। एमाइलेज ये क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। एरेप्सिन ये क्या करता है? तो पॉलीपेप्टाइड को अमीनो अम्ल में बदलता है। तो इसका आंसर देख लीजिए, एक का चार, उसके बाद तीन एक दो, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में खाद्य वनस्पति तेल वसा में परिवर्तित किए जाते हैं? तो आपको याद रखना है निकेल की उपस्थिति में, निकेल की उपस्थिति में। इसके बाद तीस आपके करंट अफेयर हैं, टोटल आपके हो जाएंगे सड़सठ और तीस, तो लगभग आपके संतानवे क्वेश्चन हो जाएंगे। संतानवे से आप लोग कितने क्वेश्चन सही करते हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। इसके बाद आपके करंट अफेयर है। संयुक्त उद्यम ने कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफलों का पहला बैच बनाया है। कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्थित है, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्थित है। किस भारतीय अमेरिकी को Martin Luther King Grand Parade Special Award से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है कृष्णा बबीलाला को, कृष्णा बबीलाला को सम्मानित किया गया है। किस संस्था ने ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी की है? तो किसके द्वारा जारी किया गया है? ये जारी किया गया है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा।
कौन सा देश अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर भारत के पहले पीएम जवाहरलाल नेहरू के चित्र सहित डाक टिकट जारी करेगा? तो ये जारी करेगा श्रीलंका। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 2023 की वार्षिक बैठक का थीम क्या था? तो इसका थीम क्या था? तो इसका थीम था cooperation in a fragmented world. Cooperation in a fragmented world इसका थीम था। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बी इसका राइट आंसर होगा। नौसेना अभ्यास वरुण, ठीक है, वरुण वरुण का आयोजन भारत और किस देश के मध्य किया गया है? तो जो वरुण है भारत और फ्रांस के बीच में होता है। जो वरुण एक्सरसाइज है भारत और फ्रांस के बीच में होता है। किस कंपनी ने वीमेंस आईपीएल के मीडिया राइट्स हासिल किया है? तो जो मीडिया राइट्स है ये हासिल किया गया है वाईकॉम 18 के द्वारा हासिल किया गया है, वाईकॉम 18 के द्वारा हासिल किया गया है, ठीक है। अब जैसे पुरुष में आईपीएल होता है, महिलाओं का भी आईपीएल होगा। इसे कीजिएगा फाइव जी, ठीक है। फाइव जी तकनीक लागू करने वाला पहला आकांक्षी जिला विदिशा किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने किसान पुष्पक योजना के तहत गरुड़ एरोस्पेस के साथ में भागीदारी की है? तो ये भागीदारी किया गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा भागीदारी किया गया है। किस फिल्म ने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जीता है? तो ये जीता गया है आर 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 मूवी के द्वारा जीता गया है, ठीक है, ट्रिपल आर मूवी के द्वारा जीता गया है। किस संस्था ने सत्रहवां वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023, सत्रहवां वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी किया है? तो ये जारी किया गया है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया गया है, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। हाल ही में किस देश की मशहूर सिंगर लीसा मैरी प्रेस्ली का निधन हुआ है? तो इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध यूएसए से था। पीएम मोदी ने रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास को हरी झंडी दिखाकर वाराणसी से रवाना किया। यह यात्रा किस शहर से, किस शहर में समाप्त होगी? अच्छा, अच्छा पॉइंट है। ये जो यात्रा तो रवाना किया गया वाराणसी से, लेकिन ये समाप्त कहाँ पर होगा? तो आपको याद रखना कि डिब्रूगढ़ में समाप्त होगा, असम के डिब्रूगढ़ में समाप्त होगा। और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरेगा और दो देश से गुजरेगा, ठीक है। पांच राज्य कौन कौन है? तो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल उसके बाद असम है, ठीक है, उसके बाद असम है। दो देश में आपके भारत है और बांग्लादेश है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि Tata power renewable housing society के लिए भारत का पहला सोलर प्लांट किस शहर में स्थापित करेगा? तो मुंबई शहर में स्थापित करेगा। सोलर प्लांट जो है किस शहर में स्थापित करेगा? तो मुंबई शहर में स्थापित करेगा। विश्व बैंक की वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट के अनुसार 2023-24 में भारत की अपेक्षित आर्थिक वृद्धि दर कितनी है? तो जो अपेक्षित वृद्धि दर है 6.6% है, 6.6% है। ईयर ऑफ इंटरप्राइजेज प्रोजेक्ट किस राज्य की एक प्रमुख योजना है? तो केरल राज्य की एक प्रमुख योजना है। भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन किस टेक स्टार्टअप द्वारा विकसित किया गया है? तो ये विकसित किया गया है आईजी ड्रोन्स के द्वारा, आईजी ड्रोन्स के द्वारा विकसित किया गया है। केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने, केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस शहर में school of logistics waterway and communication का उद्घाटन किया है? तो ये उद्घाटन किया गया है अगरतला में। कहाँ पर? अगरतला में उद्घाटन किया गया है। स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत चयनित कुमार कोम और बेपोर किस राज्य में स्थित है? बहुत ही अच्छा सवाल है कि स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत चयनित कुमार कोम और बेपोर किस राज्य में स्थित है? तो केरल राज्य में स्थित है, ठीक है, केरल राज्य में स्थित है। यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन दिया गया होगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस फिल्म ट्रिपल आर के सॉन्ग नाटू नाटू को गोल्डन ग्लोब सॉन्ग्स अवार्ड मिला है? ट्रिपल आर के निर्देशक कौन है? तो इस जो फिल्म है इसके निर्देशक कौन है? तो S S Rajamouli, S S Rajamouli, इनके बारे में याद रखिएगा, लगातार चर्चा में बना हुआ है, तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद है कि सीपीसीबी की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बन गया है? तो भारत का जो सबसे प्रदूषित शहर आपके दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली है। 83 ये तेरहवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन किस शहर में हुआ है? तो राजस्थान के जयपुर में हुआ है। तेरहवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन किस शहर में हुआ है? तो जयपुर शहर में हुआ है, जयपुर राजस्थान में स्थित है। किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक को श्रीलंका के तीन बैंकों के विशेष रुपया बेस्ट्रो खाते रखने के लिए आरबीआई से मंजूरी मिली है? तो आपको याद रखना है ये मंजूरी मिला है इंडियन बैंक को, ठीक है, इंडियन बैंक को ये मंजूरी मिला है। भारत के किस खिलाड़ी ने रणजी ट्रॉफी इतिहास का अब तक का दूसरा सबसे बड़ा स्कोर बनाया है? तो किसके द्वारा बनाया गया है? पृथ्वी शॉ के द्वारा बनाया गया है।
किस देश के फुटबॉलर गैरेथ बेल ने संन्यास लिया है? किस देश के फुटबॉलर गैरेथ बेल ने संन्यास लिया है? तो आपको याद रखना है कि बेल्स के फुटबॉलर थे गैरेथ बेल। मैंने आपको याद रखना है पेले के बारे में, इनके बारे में अगर याद भी ना रहे तो कोई दिक्कत ना हो। जो पेले हैं इनका संबंध ब्राज़ील से था, ठीक है। उसके बाद है कि 15 जनवरी को पचहत्तरवां सेना दिवस किस शहर में आयोजित किया गया है? किस शहर में आयोजित किया गया है? तो बेंगलुरु शहर में आयोजित किया गया है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस राज्य में किस राज्य में national genome editing and training centre का उद्घाटन किया है? तो पंजाब राज्य में किया है। न्यूयॉर्क फिल्म क्रिटिक्स सर्कल में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है? तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जो है एस एस राजामौली को दिया गया है। बहुत ही अच्छा सवाल है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इंदौर शहर में आयोजित किया गया है। इंदौर मध्य प्रदेश का एक शहर है। कहाँ बेली सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो जम्मू कश्मीर में किया गया है।